का जयार्सियम नाम गौरब साख के और डिश्टिक्ट आगरा से बिलोंग करता हूं और इस कंसरप को करीब दो-धाई साल से अपने गुरू सुद्धिप चोहां जी के माधितम से सीग रहा हूं और आज मैं जो जानकारी दे रहा हूं आज मैं पहली बार टैनिंग अपने टी से जानकारी डूम है यह से में फाउंटें और जो चार पौच है अपनी पुक्रिया सब की अलग-अलग है चारों की और क्या-क्या काम करता है वो खेती में वो हम आपको डेटेल में बताएंगे जैसे हरी सजीमनी पिक्रिया एका इसमें दो तरह के पाउच निकलते हैं जैसे आप 200 ग्राम एक एकड के लिए और 125 ग्राम आदे एकड के लिए मतलब यह है कि जो आगरा की जमीन है उसक लिए आप सभी आदे करते हैं उसमें तो आप 200 ग्राम एक एकड के लिए और 125 ग्राम आदे एकड के लिए आप यूज कर सकते हैं क्या काम करता है जमीन को उपजाव बना रहे का उपचा पत्ती है यह यह जमीन में रसायनों के अनुगुल्स गटकों को गोल देता है मतलब यह क्या है जो फश्ट पाउच हम डालते हैं जो जमीन में रसायन गुलन नहीं अते हैं तो उसको क्या करता है यह उसमें घोल देता है यह जमीन को भुरुरी बनाता है और जमीन में नमी को बढ़ाता है मतलब जमीन को भुरुरी मतलब आप किसान भाई जानते होंगे कि जमीन में जैसे आप खेट बगरा जोड़ते हो तो लड़ू से बन जाते हैं तो उससे क्या है कि जब आप पसल करते हो तो आप करीब 100% आप बीज डालते हो तो उसकी वैसे आपको करीब 75% आपके खेती में उपजाव हो जाती हो 25% जो आपका बीज है वो खतम हो जाता है और ये हमारी जो हरिस जिमनी का फ़र्श पाउट पक्रिया फ़र्श डालते हैं वो क्या करती है बुर्गुरी कर देती है मतलब रेट सा कर देती एक दम बुलकुर कोई भी गोली बगएरा जैसे आप मिट्टी का वो नहीं होता है तो उसको भुरुरी कर देती है नमीन में जमीन में नमी को बढ़ाता है मतलब यह है कि जमीन में आपका सूकट बगएरा नहीं रहती है जमीन के अंदर लोग क्या जैसे बहुत से लोग डाल देते हैं फिर कहते हैं कर नए तो दिया था पानी आज सूकट है क्यों उसके अंदर जमीन में नमी नहीं नहीं होती है उसको हम नमी कहते हैं क्योंकि अभी लोग बहुत से लोग यह हैं कि अभी नए लोग है नमी क्या चीज़ है जो हम पानी लगाते हैं उसके बाद में हलका सा हलका सा पानी रह जाता है उसको नमी कहते हैं यह क्या है पसल में सूच में जर्म में प्रद्दी करती है यह क्या है क इसका क्या काम रहता है जब आप किसान लोग हम खेती में बीज वगरा बोते हैं तो पसल में जो सबसे में चीज़ गाए आपने देखा होगा यति घर घर मजबूत बनाना है तो नीम को मजबूत बनाना पड़ेगा जब आपका घर उपर मजबूत बरेगा अधि आपकी जड़ कमजोर है तो आपका जो नीम भरी हुई है आपके घर की वो कमजोर है तो आपका घर भी कमजोर रहेगा उपर जाके तो यह क्या है जड़ पसल की ज कि मैं ब्रद्दी करता और मजबूत Πनाता यह जमीन में जिवाडू का विकास होता है मतलब यह कि अपने जो खेती में जमीन के अंदर कैंचुव वगएरा होते हैं जिवाडू होते हैं उसमें विकास होता है और हम लोग अब जो जिवाडू है जैसे कैंचुए वगेरा है हम लोग इतना हैवी वो डाल रहे हैं दवाई जिवाणू खतम होते जा रहे हैं आप कोई भी खर्पकबार की दवाई वगेरा देते हो जिससे कैंचुए क्थम हो जाते हैं और हम बतादें उपज बढ़ाने के लिए सबसे ज्यादा कैंचुए ज जरूवत होती हैकि कुछ ऩराम अब कितनी भी बीज लगा लेना अपके पसल का कवी वी बिकाश नहीं हो अपकी ब्रोत्री कभी भी नहीं होगी यह क्या करता है कि जो उपज है मिट्टी बनाता है जैसे आप अभी हमारे साइड में अभी हमने हरी सजीमनी लगवाई थी तो एक तरह का बंजर होते हैं लोग जानते हैं बंजर क्या करते हैं करीब 10-20 साल से कोई भी पसल नहीं हुई हो आप उसको पहली बार करते हैं तो वहां करीब 25 परसेंट ही रियल्ट आता है और जमीन में नाइ्टोजन की पेड़ के लिए बहुत जरूरी है जैसे पौदे को बढ़ने के लिए हम सबसे ज्यादा यूरिया का प्रयोक करते हैं अब उसमें च्छालीस परसेंट नाइटोजन होती है, चेलीस पर्सन नाइटोजन तो पीड़ के लिए बढ़ीया रहती है, हम लोग़ां के लिए बिए सही है, जब प्रेडम को मिल लगा रहा है, आपके यूरिया के गट्टा पे साप-साप लेगा रहता है, 46 पर्सेंट नाइटोजन, स्टार्ट कर देती है यह हमारे लिए बहुत नुक्सान दायक होती है इसको इस्तमाल कैसे करें आप इस्तमाल पहले पाउस को इस्तमाल कैसे करें इसका इस्तमाल करने का एक ही तरीगा है या तो आप मिट्टी में मिट्टी में यूज कर सकते हैं इसको या फिर यूरिया के अ कोई गुलंसील पदा तो जैसे आपका यूरिया है आपका या मिट्टी है ठीक आप उसमें दे सकते हैं जैसे 30 से 40 कलो सुकी मिट्टी के साथ मिलाकर दे सकते हैं यह इडिगेशन द्वारा भी दे सकते हैं इसको हर्ज मिको परуз. जमीन में प्रकाती एक देने बाला देने के बाद पानी देना आवशक है आप पहला इष टेप दे तो उसको हम सूखे में नहीं दे सकते हैं आप जैसी हरी सजीवनी को पहला इस्टेप देते हैं तो आपको उसके वाद या तो पानी के साथ में दें या फिर पानी लगा के उसको दे के पानी जरूर लगाएं अब इसमें प्रकरिया दो मतलब दूसरा पाउच निकलता है इसमें सो ग्राम एक एकड़ के लिए और पचास ग्राम आदे एकड़ के लिए मतलब यह है कि सो ग्राम का पाउच निकलता है वो एक एक एकड़ के लिए होता है यदि आप एक बीगा के करीब दे रहे हो आगरा क से तो आदे सकते हैं यह क्या करना है पसल को संतुलिद ब्रद्धी में उप्चाब की पत्प्त्त में पहरी को देखिंग कि आकार में ब्रद्व होती है कि काश अपलेशन किरिया तेज होने के अन्य निर्मित होती है मतलब जड़ों में सक्स विकास करने मरत करता है अबने अभी बताया था कि यदि आपकी जड़ मजूत है तो पौदा भी बहुत बढ़िया होगा या पी जड़ कमजोर है तो पौदा कभी भी आंगें बढ़ नहीं सकता है और बढ़ेगा भी तो जो पसल आप उंबीद कर रहे है व एक 55 ग्राम एक एकड़ वी आदे एकड़ के लिए होता है यह क्या है मतलव आपके फूल वगश्ट है तो जैसे और भी जैसे आप किसमें यूज कर सकते हैं जैसे आप बहुत सी चीज़ने जैसे बाज्क आये मूलीय मैंतिया ऐ पाल लगानीया तरस हैं थमांटर रहरे बै पूलों के के लिए हुधा जब आप क्या होता है जब पसल निकलती जैसे आपके तोड़ा तोड़ा सी बाल 2 الل लगटा है इसके इस्तमाल के लावह क्या लाव है इसुंस मैं फसल की शाहें बढ़ती आपती आपकी और वे जा सबसे ज़्यादा माधा फूल का निर्माण होता है और मने ऑकसाइड और संतोरित रखता अभी हमने तो हमें इसकी जरुवत पढ़ती नहीं है यूरिया बगरा के इसमें जरूवत परहेगी नहीं यह क्या है पसल की प्रतिकूल परस्तियों में फूल और पत्तों को थामने की छमता बढ़ाती है मतलब प्रतिकूल परस्तितियों में मतलब आप परस्तितियों में जैसे आपके फूल पत्तों थामने की छमता बढ़ाती है यह प्रकति फोर आप प्रकति फोर मतलब यह है कि आ देने में मदद मिलती है मतलब यह कि आपके जो पते सूख जाते हैं या कुछ भी बहुत अच्छी ब्रद्दी होती है मतलब यह है कि आप जब फसल में देते हैं तो बहुत अच्छी ब्रद्दी होती है इसके अंदर और और फूलों फल में आपने फल में यूज किया हो तो इसकी बहुत ही भड़िया रेयल्ट है आपने कभी भी यूज करा हो हमने इसमें अभी टमाटर में यूज करवाया और अभी हमने एक्सपेरिमेंट के लिए एक गयों मार्केट के कर रखे हैं जिसमें क्या है हम यूरिया और इस्तमाल कर रहे हैं उसका हमने हरिश्स जिवनी के करा है दोनों के हम रेल्ट देख रहे हैं उसके गयंग में क्या है हमने 40 किलो एट वीगे में गयंग डाला तो कहीं कहीं उप जा बेगरा वगरा यहां उप जा और अब हमने हरी सजिवनी का पहला श्टेप देखे और हमने वी सिराम 303 का कोई भी ब्रांड है ब्रांड हमने एक ही दोनों में बोई वह 40 हो हैँ यह हमने करीब 20कलो हुए और हम बता दें भरतता sectors वगज़ा को सबको पताए कि जो बीस किलो वाला है वो चालीश किलो से बढ़ी आए ठीकन इए इसकी इतने ब्रद्धी है जैसे आपके फल में फल है आपके फल में क्या है कि आपने कभी भी फल में लगा हुआ जैसे हम लोग यहां फल तो हमने नहीं लगवाया लेकिन सब्जियों में इतना लगवाया हमने भिंडी में लगवाया था अभी भिंडी में लगवाया टमाटर में लगवाया बैगन में लगवाया भिंडी में हम बता दें जो भिंडी में चमक आती है उसी से सबसे जादा भिंडी होती है जो कहते न है जो दिखता है वह विक्ता है जिसके अंदर आपने सो रूम में देखा होगा जिसके जयादा चमक होती है लोग सी के सरू में जude है आप कि दिने देखा होगा कपड़े का कोई भी थे सरांग को थे लोग आप था प्सक्राइब लग रही है उसी में यह क्या है कि यह क्या है चमक पैदा कर देता है जिसमें हरसे जिम लगती हो उसकी सब्गियों में ओटोमेटिक ऐसे लगता है कि इसमें साइनिंग दे रखी है ऐसे चमक होता है यह फसल में जा से जादा फूलों का रुपान्द फल में होता है मतलब यह कि फसल में जितना ब्रद दीव होती है उसमें पहुत ब्रद्दी होती है जैसे फल में जल्दी वी प्राकतिक रूप में पकते हैं या फसल में पानी के ब्रद्दी के बीच संतुल बदा बनाकर पत्तों की ग्रावट को नेंतर रखता है मतलब आपने देखा होगा कि जैसे आपने अभी जो पशल है प जैसे होत आप से लत में आप आप जैसे है ग्याओं की हक族 है पीला हो जाता है और सुपना पर लिसक इता पहले ही नीची नीची में जड़े है नीचे नीचे क buda होता है वह पीला पढ़के सूख जाता है अग गेंव तो आया है गेंव ऊपर होता है यह क्या करता है यह पूरा नीचे से लेकर ईपर तक पूरा पॉद्य को राखता हि हा यह हरे कि को निवं कॉंइभ है करें अभी आप कर रहे हैं एक से दो ग्राम सजी में पिकरिया दो ayat führt यह कि लीटर पानी के अनपार्थ में प्रयोग करना है हमाइछ चाह आप 2 तीन यह चार अभी अबने के बारे में बता कि आप उसको यूरिया या भरवरी मिट्टी में या इस किसी के इसाब से फैक सकते हैं लेकिन जो प्रिकरिया दो या तीन या चार है वो आप फैकनी नहीं है उसका छिरकाव होगा और इसका अनुपात है जो एक लीटर पानी के अनुपात में प्रोव होना चाहिए मतलब यह है कि आप जब भी चिरकाव करें जैसे आपको एक बीग में चार्ट तंकी देनी है और उसके लिए एक लीटर चाल लीटर पानी में आपको उसको गोलना है ठीक है एक एक लीटर उसी टंकी में डालना है और उसके साथ में चिरकाव करना है और तकरीवन दूसरा जो इस्ट बहुत बड़ी पीडियफ को जाती तो उसके 40 से 45 दिनवाद आप उसको यूज कर सकते हैं दूसरे स्टेप को तीसरे स्टेप को उसके 25 दिनवाद यूज कर सकते हैं कि हरी सजीमनी का एक विसेश्ट प्रकरती का मतलब आगन उप्ताब्द है रसायन छेकाब में 20 से 40 प्रतिसत की बचत होती है और पसल में उत्पाद में 25 से 50 प्रतिसत की ब्रद्दी होती है हम बता दें कि हमारे पिताजी के जमाने से लेके अभी तक हमने एक बीगा में करीद 10 कुंटल नहीं गयों देखे थे आज तक का रिकॉर्ड है आज तक का रिकॉर्ड था अभी दो साल पहले का कि हमने कभी 10 कुंटल से जादा देखे ही नहीं थे उसमें क्योंकि हम बचपन से जाते थे लेकिन हमारे पिता जी बोड़ी पकराने के लिए हमने ले जाते तरह तो ज्यादा से ज्यादा आज आठ कुंटल निकलता था और जब से हमने दो पिछली साल से हमने हरी सजीमिदी दिए और हम बता दें हमारा खेत गिर्वी जाता है पहली बात तो गिरता भी नहीं है एक इवार गिरा है गिर्वी जाता है तब भी 15 कुंटल से नीचे कभी नहीं निकला आज तक का रिकॉर्ड है दो सालते अंदर और वो सब पावर है हरी सजीमनी की और किसी के जैसे उपज नहीं बढ़ती है तो आप हरी सजीमनी देओगे आजदी आपके खेद में पांच कुंटल गयों बगेरा या कुछ भी हो रहा है आप हरी सजीमनी को दो कम से कम आपके 50% करी 25 से 50% ओटोमेटिक ब्रद्धी हो जाती है अभी हमारे में 8 से 10 कुंटल निकलता था पिछले साल हमने ए सुरच्चित है हम लोग इसको चिरकाप करते हैं तो यह ना तो जानवरों के लिए नुक्शांदायक है ना पच्चियों के लिए ना पर्यावण के लिए और भी आम मार्केट की दवाई यूज करते हैं तो हम मास्क बगएरा यूज करना पड़ता है क्योंकि उसमें और हम कहते हैं, चौमां से वगेरा में जो सर वर्सात का मौसम आता है। تو हम उसमें बहुत से लोग बोलते हैं, जैसे चारा वगेरा आता है, पसू के लिए, तो हम बोलते हैं, जब तो ऊपर का पाणी नहीं पड़ेगा जब तो उसको चारे को नहीं खिला सकते लेकिन इसका कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है ना पच्चियों के लिए ना पथू के लिए किसी के लिए भी निर्देश हरी सजी में पिकरिया दो या तीन का छिरकाप करते समय जमीन गीली होनी चाहिए आप जब त्रण्त पानी देना जरूरी है यदि आपके यदि आप नहीं उसकी वेज़ेसे नहीं दे पाए और आपका टाइम हो जाता है चालीस से 50 तो आप ऐसा करें उसको दवाई को देके तुरंधी पानी लगा देए आप सूखे में करें क्योंकि सूखे में यह बुलकुल निाए बुलकुल करती सब्सक्राइब और यदि आपके पास में सुवह ठाइम नहीं ही है हम उस चूट जाएगी जब उसके बास में करेंगे ऐसा कुछ नहीं है ठीक है आप जितना हो सके टाइम इसका आर्ट हम जातर आठ से और दस के बीच में देते हैं और साम को पांच वज़े के बाद में यूज करते हैं और उसको 32 पानी के लिए आप समय का बहुत ध्यान रखें क्योंकि ग्यार्व से पहले ग्याराव यजा कि बाद में इसका ना करें तो k इस अच्य परडाम के लίए आप सोबें करीब ग्यारा वज़े से पहले और साम को पांच वजे के बाद ही यूज करें हरित सजीमनी करीब इसकी MRP जो रुपई है और इसकी जो डेपी रेट है आपको 1500 रुपई है और इसका सबसे बहतरीन बात यह इसका पीवी भी पंदे सो रुपई है तो करीब चार मैंने चार सेल कर देते हो तो तक्रीबन च्छार बिनीस होता है और च्छार रुपई में होता है तक्रीबन तीन महीने के अंदर आपका बीलवारा क्वालिफाइड है और हमारी टीम में दो लोगों ने करार रखता है और फुल बिजनिस बॉलियम की बैसे और हमने भी कराता है और हम बता अभी गुर्देब कह रहे हैं कि बीलवारा चलो यह सबसे बहतरी प्रोडेक्ट है आपको बील जिन्हों ने नौवंबर के में तीन पीस किये हरी सजीवनी से फुल बिजनिस बॉलियम करीद साड़े चार अज़ार बिजनिस मिला है हरी सजीवनी से थैंक यू जे आर सीयम गुरुदे ओवर्टू गुरुदेव अज की मिटिंग के लिए आप सर के लिए आप सर के लिए आप सबी के लिए प्रेयर कर देना प्रूप में हैं अधर बहुत दुलेवास हैं सर यूट्यूब पे हैं